नमस्कार, बुड इवनिंग, आदाप सच्रेकाल दोस्तों, मैं हूँ मनमिंदर और आप सभी का मेरे चैनल Ambi Speaks पे बहुत-बहुत स्वागत है, मैं आप सभी का खेरमक्दम करती हूँ, अभिबादन करती हूँ, चलिए मैं आपको एक अपडेट देती हूँ, समनम के बारे म कि जिस दिन उसको बरेली जेल में शिट किया गया था, वो जिन फूट-फूट के क्यों रोई, किसे याद करके रोई, मैं आपको वो सारी बात बताती हूँ, कि वो किसे याद करके रो रही थी, बरेली में इस समय उसका मन नहीं लग रहा है, सभी को पता है, वह उसके ना क यही बात सामने आ रही है, उससे जुड़ेवे सभी लोग काफी चिंती थें, परिशाने, क्योंकि बरेली जेल में शबनम कंफरडेबल फील नहीं कर रही है, क्यों नहीं कर रही है, इसकी दिये एक वज़ा है, दोस्तों मैं आपको बताती हूं कि रामपुर जेल में जिस समय अपने उसकी एंटी हूई थी, उस समय वहां उसका अपना कोई सर्कल नहीं था, लेकिन उस जेल में एक नई जेल कर्मी, जेल महिला कर्मी जॉइन करती है, वो उस जेल में उसकी भी तभी एंटी होती है, वो जेल में पहले तो काफी गुम्सुम रहती है, लेकिन धीरे-धीरे उसका अपना एक सर्कल बनने लगता है सबसे उसे प्यार मिनने लगता है, हालाकि उसने गुना किया है लेकिन क्या फरक पड़ता है, जेल में सभी गुनायागार ही होते हैं इसको इस तरीके से भी लिया जा सकता है, एक और बात जो शैद आपको नहीं मालूम, रामपुर जेल में उसको अपना घर लगने लगा था, उसके पास सब सीखने पढ़ने के लिए लोग आते थे, और उसको भी ये लगने लगा था कि हाँ मैं क्वालिफाइड हूं, मैं इस दिन शबनम इस जेल में पहुंसती है, रामपुर जेल में, उसी दिन एक नई जेल कर्मी ने भी वहाँ जोइन किया, वो महिला करमचारी थी सीता यादा, शबनम किसी उमर थी उसकी, दोनों एकी उमर की थी और दोनों बहुत जल्दी गुल मिल गई और उनकी दोस्ती ह हुए और शबनम एक बेटे को जनम देती है, शबनम ने केवल बेटे को जनम दिया, लेकिन उस बेटे को प्यार दिया पाला पोसा उस सीता यादाबनम कि जेल कर्मी ने, शबनम सीता के लिए सिलाही करती, कढ़ाही करती, दिरे-दिरे दोनों में बहुत प्यार बढ़ने लगा और स्ने की एक वज़ा भी थी उसका बेटा ताज. ताज आज भी सीता को भूला नहीं है लेकिन सीता कहा है यह मैं आपको आगे बताते हूं. ताज यह कहूं कि शर्णा का प्यार दोस्तों मिला ही उसे इस समय बंदना का भी प्यार मिल रहा है लेकिन उसे जेल में एक जेल करमचारी सीता जादव का भी बहुत प्यार मिला. पूरे जेल में ये चर्णा होती थी कि इस बच्चे की दो माँ हैं एक शबनम है और एक सीता यादव. ऐसे ही साल दर साल गुजरने लगे और छे साल जब हो गए तो सवाल आया कि अब ताज जेल में नहीं रह सकता और दोनों ही उसकी जो माँ थी शबनम और सीता यादव. परिशान हो गई कि ताज उनसे दूर जाने वाला है। और जैसा कि आपको पता ही है कि शबनम के बेटे को लेने के लिए बहुत सारे आवेदन आये। आवेदन थे जिनका क्रिमिनल बेक्राउंड था। लिहाजा उनको उस बच्चे को नहीं सौपा जा सकता था। बचे तीन में से जो दो थे वो उस दिन बच्चे को लिए नहीं नहीं आते हैं। और बचा एक वो था उस्मान और उसकी बतनी बंदना। हुई होनी चाहिए। तो उस्मान इतना एक्साइटिट था। उसका उस बच्चे के ब्रती इतना प्यार था। कि उसने शादी भी कर ले। और इस तरीके से शम्नम का बेटा और सीता यादव का बेटा जो है जेल से बाहर आ जाता है और वो उस्मान और बंदना को सौफ दे जाता है। और हाँ, जो सीता यादव कि मैं बात आपसे कर रही थी, शम्नम की सहली थी, सकी थी, उसकी मा थी, उसकी बहन थी, उसकी अपने प्रसव के दोरान मौत हो जाती है। हलाकि उसका बच जाता है, बेटी उसकी, लेकिन सीता नहीं रहती। उस दिन के बात से शम्नम की तो जैसे लाइफ ही खतम हो जाती है, वो उजड़ी हुई अपने आपको मैसूस करती है, क्योंकि ये बेटा चला जाता है, जो उसकी सबसे क्लोस सहीली थी, वो भी नहीं रह है थी, और शम्नम को कभी ऐसा दिन नहीं था, कोई भी ऐसा दिन जेल में नहीं रहा, जब वो सीता याद ना आए हो, सीता का जैसा नाम था, वैसा ही उसका व्यावार भी था, बहुत ही स्नेह करती थी शम्नम को, हलाकि उससे ही पता था कि ये कुनाहगार है, लेकिन जेल मे एक पुरा परिवार सा बना होता है, तो वहां के करमचारी भी अपनी डूटी भी करते हैं, लेकिन वो इनसानियत को नहीं भूलते हैं, और अब जब एक मार्च को शबनम को बरेली जेल शिट किया जाता है, तो शबनम बहुत रोती है, उसे लगता है कि उसका कुछ छूट जा रहा है, दर असल जो यादें सीता यादव की उस जेल में उसके साथ रहती थी, सीता यादव के जाने के बाद, वो उन यादव के सारे उस जेल में थी, रामपुर जेल में थी, अब बरेली जेल में उसके साथ कोई भी नहीं है, उसे अपना दूर दूर तक कोई नहीं दूसरी बड़ी वज़ाज यह है कि वहाँ उसको किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा because of covid protocol के according उसको quarantine किया हुआ है वो तनहाई में है और मैंने आपको सारी बाते बता दी और आपके दिमाग में एक बात यह भी आ रही होगी कि उसका crime क्या था हर बार क्राइम बताना जरूरी नहीं है लेकिन हाँ 15 अप्रेल 2008 एक ऐसा मनुस दिन था जिस दिन साथ लोग की हत्य हो जाती है और उसमें शबनम और सलीम को नामजद किया जाता है investigation होती है और lower court से अपर court से और supreme court से उनको फासी की सजा सुनाई जाती है जो फिलहाल बरकरार है और राश्पती ने इन दोनों की mercy petition को खारिश कर दिया है इस समय उसकी एक mercy petition प्रदेश के याने कि उत्तर प्रदेश के राजबाल के पास spending है उसमें भी उनके गुणा को माफ करने की अपील की गई है देखिए let's hope क्या होता है क्योंकि शबनम का गुणा कोई छोटा गुणा नहीं है लेकिन उसके बेटे ने भी ये अपील की है कि उसकी माने अपराद किया है लेकिन उसके अपराद को शमा कर देखिए जाए वह बहुत ही मासूम से बोल बोलता है कि छोटे लोग गुना कर देते हैं और बड़े जो होते हैं उनको माफ कर देते हैं तो देखना यह है कि शबनम को माफी मिलती है या नहीं दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा आप मुझे मेरे comment box में अपना comment सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको बहुत ही पसंदा रही है तो अपने दोस्तों में भी आप इसको शेयर कर सकते हैं और एक और बात अगली बार जब मैं आपसे मिलूंगी तो मैं कुछ और नई जानकारी के साथ आपके साथ मिलूंगी जब तक के लिए जय हिन जय भारत